हेलो दोस्तों, welcome to Karuna's kitchen. और आज का जो मेरा ऑर्डर का केक मुझे आया था वो है मिक्स फ्रूट का केक। तो यहाँ पे मैंने मिक्स फ्रूट केक का एक स्पॉन्ज यहाँ पे बेक कर लिया है, जिसे मैं तीन हिस्सों में इसे कट कर लूँगी। तो यहाँ पे मैंने इसको कट कर लिया है। ये जो कस्टमर है ये मेरे रेगुलर कस्टमर है, ये हमेशा मेरे आ, मेरे पास से ही ये ऑर्डर लेके जाते हैं, केक लेके जाते हैं और इन्हें मेरे केक का जो टेस्ट है वो बहुत अच्छा लगता है। और जिस तरह से मैं बेसिक के जो प्रिपरेशन करती हूँ, मैं शुगर सिरप से मैंने केक को फर्स्ट लेयर को सोक कर लिया है। उसके बाद में उसके ऊपर मैंने मिक्स फ्रूट का क्रश लगा लिया और क्रीम से मैंने उसको फ्रॉस्टिंग कर ली और सेकंड लेयर रख के इस तरह से मैंने पूरी जो लेयर है वो रख के इसको फाइनल टचअप अब मैं दे रही हूँ। तो दोस्तों ये जो केक था इसे मुझे कम क्रीम लगाना था, आ, पर दोस्तों यहाँ पे क्या हो गया कि मैं भूल गई थी, क्योंकि आज मेरे पास दो दो ऑर्डर थे तो मैं भूल गई थी कि इसे कम क्रीम लगाना है, इसलिए आज थोड़ा सा इसे क्रीम आ, मैंने लगा दिया। और यहाँ पे अब मैं क्या कर रही हूँ, एक बॉल ले रही हूँ और उस बॉल में मैं थोड़ा सा क्रीम लूँगी और उसमें मैं पर्पल कलर डाल दूँगी। यहाँ पे मैं थोड़ा सा हटके डिज़ाइन बनाने वाली हूँ, इसलिए मैंने इसमें थोड़ा सा पर्पल कलर डाल के इसे मैंने मिक्स किया। हमें इसको पूरा मिक्स नहीं करना है, इस तरह से थोड़ा सा ही मिक्स करना है जहाँ पे हमें इसे लाइनिंग दिखनी चाहिए। तो इसको मैंने पर्पल क्रीम को मैंने पाइपिंग बैग में भर लिया है और इसे मैं क्या करूँगी, इस तरह से केक का जो नीचे वाला हिस्सा है इस तरह से उसके बॉर्डर बॉर्डर को मैं इसे ऊपर तक खींच के इसको लगा दूँगी। तो आधे आधे केक के हाइट तक हमें क्या करना है, इसे अच्छी तरह से स्प्रेड कर लेना है। ये देखिए दोस्तों, मैंने यहाँ पे आधे हाइट तक इसे लगा लिया और एक स्क्रैपर के हेल्प से मैं जस्ट इसको एक टच दे दूँगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं केक के केक में आपको ऐसी दो जो आउटर लेयर है वो दिख रही होंगी। ये बहुत बढ़िया लगती है दोस्तों। तो इस तरह से मैंने आउटर लेयर एक कर ली है। अब मैं क्या करूँगी, ये केक को पैलेट के हेल्प से अपने केक प्लेट के ऊपर मैं रख दूँगी। ये देखिए मैंने केक को प्लेट के ऊपर रख दिया है और इसे मैं अभी थोड़ा सा ठंडा होने के लिए रख दूँगी। तो ठंडा होने के बाद में यहाँ पे मैंने फिर से पर्पल कलर का जो क्रीम है वो लिया है और इस तरह से मैंने यहाँ पे डिज़ाइन कर लिया है। सिंपल नोज़ल मैंने यहाँ पे यूज़ किया है और अब हम बाकी के जो अपर डिज़ाइन है उसकी तरफ बढ़ते हैं। तो यहाँ पे मैंने अपर डिज़ाइन बनाने के लिए रोज़ फ्लावर बनाए हैं।
अगर आपको मेरा ये रोज़ फ्लावर अच्छा लगता है तो प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। और अगर आपको अलग-अलग टाइप्स के फ्लावर्स जो है व्हिप क्रीम के वो सीखने हैं तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताना, मैं आपके लिए उसका वीडियो ज़रूर बनाऊंगी। तो यहाँ पे देखिए मैंने सिंपल से तरीके से यहाँ पे एक रोज़ फ्लावर बना दिया है और ये बहुत बढ़िया लग रहा है। हमारा जो केक है वो सिंपल और सोबर लगेगा। और यहाँ पे मेरे पास पर्पल कलर का जो स्प्रे है वो मैं यहाँ पे स्प्रिंकल कर दूँगी। और इसका लुक आप देखिए ये कितना प्यारा लग रहा है, लग ही नहीं रहा है कि ये आर्टिफिशियल फ्लावर है, बहुत बढ़िया। अब इसी तरह से मैं जो दूसरा वाला जो फ्लावर है उसे भी बना दूँगी और उसको भी मैं स्प्रे करके दो केक के ऊपर रख दूँगी। तो यहाँ पे मैंने दोनों फ्लावर बना के रख दिए हैं और केक के ऊपर मैंने यहाँ पे रख दिए। ये जो केक था ये आ, मेरे कस्टमर के फादर का बर्थडे का केक था, इसलिए यहाँ पे मैंने यहाँ पे बाबा लिखा है। तो अगर आपको आज का मेरा ये केक का डिज़ाइन अच्छा लगता है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और आ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और इसी तरह से नए नए डिज़ाइन मैं आपके लिए लाती रहूँगी, तो मुझे कमेंट में लिखना ना भूलें। और तब तक देखते रहिए Karuna's Kitchen.